Hello everyone, welcome to Online Study Point. आज है 17 अगस्त और आज के इस वीडियो में हम 17 अगस्त से रिलेटेड Current Affairs के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर करेंगे। तो यदि आप लोगों को इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। कल जो हमने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस किए थे इसका हम रिविज़न कर लेते हैं। हाल ही में ब्रिटिश कंपनी हाउस ऑफ रिस्क के द्वारा जारी किए गए रिपोर्ट के अनुसार दुनिया का सबसे प्रदूषित देश ये रहा था बांग्लादेश। और इसी वर्ष यानी कि अगले महीने सितंबर में भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच मंत्री स्तरीय टू प्लस टू वार्ता का आयोजन किया जाएगा, जिसमें कि दोनों ही देशों के विदेश मंत्री और रक्षा मंत्री ये पार्टिसिपेट करने वाले हैं। तालिबान ने किस देश के दूसरे सबसे बड़े शहर कांधार पर कब्जा किया है? तो कांधार जो कि अफगानिस्तान का दूसरा सबसे बड़ा शहर है। सबसे बड़ा कौन सा है? काबुल, जो कि इसकी राजधानी भी है। किस देश में एंथ्रेक्स निमोनिया से पीड़ित एक मरीज के होने का पता चला है? चाइना में। इसरो के किस स्पेस मिशन ने चंद्रमा की सतह पर पानी के अणुओं का पता लगाया है? चंद्रयान टू के ऑर्बिटर ने। स्टार्ट करते हैं आज का हमारा पहला और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। हाल ही में किस देश की राजधानी काबुल में तालिबानियों के प्रवेश के साथ ही यहाँ के जो राष्ट्रपति थे अशरफ गनी, ये देश छोड़ दिए हैं? तो आप जानते ही हैं अफगानिस्तान जो कि फ़िलहाल पूरी दुनिया के सामने चर्चे का विषय बना हुआ है। और ये क्यों चर्चे में है ज़्यादा बताने की ज़रूरत है नहीं, इसकी पूरी हिस्ट्री आप लोगों को मालूम ही है। यहाँ आप कह सकते हैं कि तालिबानियों का शासन आ रहा है। पिछले 20 सालों से अमेरिकी सेना यहाँ तैनात थी तालिबानियों का खात्मा करने के लिए, लेकिन अब ये अपनी हार मानकर आप कह सकते हैं इसने अफगानिस्तान को छोड़ दिया है, ये अपने देश वापस चली गई है। जिसके बाद से अफगानिस्तान का जो सबसे बड़ा शहर है, जो कि इसकी राजधानी भी है, काबुल, यहाँ पर तालिबानियों ने प्रवेश किया। इसके बाद अभी मैंने बताया था कि कंधार जो कि अफगानिस्तान का दूसरा सबसे बड़ा शहर है, यहाँ पर भी जो तालिबानी हैं ये अपना शासन या इनका अधिकार हो गया है। ऐसे में यहाँ के जो प्रेसिडेंट थे अशरफ गनी, ये देश छोड़कर चले गए हैं और सूत्रों से पता चला है कि ये ताजिकिस्तान जाकर के रह रहे हैं। और कुछ समय ये भी न्यूज़ निकल कर के सामने आ रही थी कि यहाँ के जो उपराष्ट्रपति थे अमरुल्ला साले, ये भी देश छोड़ करके भाग गए हैं। और यहाँ पर विभिन्न देशों के जो राजनयिक थे इन्होंने भी अपने दूतावास खाली कर दिए हैं, क्योंकि अफगानिस्तान में इस समय क्या है, अशांति का माहौल है, महिलाएँ तो बिल्कुल भी सुरक्षित नहीं हैं। देखिए यहाँ मैं किसी राजनीतिक पार्टी को बिल्कुल सपोर्ट नहीं कर रही हूँ, क्योंकि कमेंट बॉक्स में अक्सर मैं देखती हूँ, मैम आप तो बीजेपी की हैं, मैम आप तो कांग्रेस को सपोर्ट करती हैं। देखिए ऐसा बिल्कुल नहीं है, मैं सिर्फ अपनी एक राय रख रही हूँ। जैसे आप एक स्टूडेंट हैं, एक एस्पिरेंट हैं, सेम वैसे मैं भी एक एस्पिरेंट हूँ। मेरा कहना तो यही है कि हमें तो अपने आप को बहुत ही भाग्यशाली समझना चाहिए, वो इसलिए क्योंकि हम भारत जैसे शांति प्रिय देश में रह रहे हैं, क्योंकि यहाँ इतनी विविधताएं हैं, इतने सारे कल्चर या इतने सारे कम्युनिटी के लोग रहते हैं।
बावजूद इसके एक दूसरे के साथ यहाँ के लोग कंधे से कंधा मिला करके चलते हैं, चाहे वह किसी भी कम्युनिटी का हो। और यदि आप लोगों को याद होगा तो पाकिस्तान के जो प्राइम मिनिस्टर हैं इमरान खान, इन्होंने एक बयान जारी किया था जिसमें कि इन्होंने बताया था कि भारत में जो लोग मुस्लिम हैं, यानी कि मुस्लिम लोग जो कि भारत में रहते हैं, ये असुरक्षित हैं। तो इन जनाब से तो यही कहना है, एक बार आप अफगानिस्तान जा कर के वहाँ का हाल देखिए, क्योंकि अफगानिस्तान ये तो मुस्लिम बहुल राष्ट्र है, तब वहाँ ऐसी स्थिति क्यों है? आप देख सकते हैं इंटरनेट में अफगानिस्तान ये ट्रेंड कर रहा है और जितनी सारी घटनाएं हैं, महिलाओं की स्थिति तो बद से बदतर होती जा रही है और क्या ही कहें उस देश के बारे में। तो जिस हिसाब से अशांति का माहौल है, जो कि चिंता का विषय है, क्योंकि यदि देखा जाए तो ये भारत से ज़्यादा दूर नहीं है, भारत का पड़ोसी ही है और भारत ने इस पर काफ़ी सारा पैसा लगा भी रखा है। सहतूत बांध, इसका निर्माण भारत के द्वारा ही किया जाना था अफगानिस्तान में, इन्वेस्टमेंट भारत का हो रखा है, तो ये भी एक चिंता का विषय है। तो अफगानिस्तान की यदि हम बात करें तो सारे फैक्ट आप लोगों को मालूम ही है। चर्चे में था बगराम एयरबेस, जो कि अब खाली कर दिया गया है अमेरिकी सेना के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने किस वर्ष तक ऊर्जा स्वतंत्र देश बनाने का लक्ष्य रखा है? तो हाल ही में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा घोषणा की गई है कि आने वाले सालों में यानी कि दो हज़ार सैंतालीस तक वह भारत को ऊर्जा स्वतंत्र देश बना लेंगे। अब देखिए, इन्होंने जो घोषणा की है 15 अगस्त के दिन, जब भारत अपनी आज़ादी के 75 साल ये कंप्लीट कर रहा था, तो नवीकरणीय ऊर्जा यानी कि ऐसी ऊर्जा, रीन्यूएबल एनर्जी जिसका इस्तेमाल हम बार बार कर सकते हैं, जो कि कभी ख़त्म नहीं होती, तो नवीकरणीय ऊर्जा से कार्बन मुक्त ईंधन पैदा करने के लिए राष्ट्रीय हाइड्रोजन मिशन, इसकी भी शुरुआत करने की घोषणा की गई है। जब भारत अपनी आज़ादी के 100 साल कंप्लीट होगा तब भारत एक ऊर्जा स्वतंत्र देश बन जाएगा। कुछ इस तरह की घोषणा प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा की गई है, क्योंकि आप लोगों को मालूम ही होगा सरकार इस समय एथेनॉल पॉलिसी, बायोफ्यूल पॉलिसी, इस पर काफ़ी ज़्यादा जोर भी दे रही है। इसके अलावा फेम टू योजना के बारे में मैंने आप लोगों को पढ़ाया भी था। साथ ही सरकार ई वाहनों को बढ़ावा देने के लिए फेम योजना के तहत सब्सिडी भी प्रोवाइड करा रही है और विभिन्न राज्य सरकारें हैं जो कि ई वाहनों को देकर यानी कि ई वाहनों के लिए जनता को रियायत भी दे रही हैं कि यदि वह ई वाहन परचेस करते हैं, फॉर एग्जांपल जैसे कि दिल्ली गवर्नमेंट ही है, ई वाहन परचेस करने वालों को 100% रोड टैक्स फ्री ये घोषित कर दिया गया है। और बीते समय में भारत सरकार के द्वारा अन्य कुछ घोषणाएं की गई थी, जैसे कि 2022 का टारगेट किस लिए रखा गया है, भारत को यानी कि सिंगल यूज़ प्लास्टिक से मुक्त बनाने के लिए। 2025 का टारगेट ये रखा गया है भारत को टीबी मुक्त करने के लिए। जो इंडियन Railway है इसके द्वारा टारगेट रखा गया है कि हम 2030 तक इंडियन Railway को पूरी तरह से ज़ीरो कार्बन मुक्त बना लेंगी। और इसके साथ ही भारत अभी हाल ही में एक वादा कराया है इंटरनेशनल सोलर अलायंस के तहत कि 2030 में वह अपनी कुल एनर्जी का 450 गीगावाट ये रीन्यूएबल एनर्जी से प्राप्त कर सकेगा। अगला क्वेश्चन है, महिलाओं को आर्थिक रूप से सशक्त बनाने के लिए सोन चिरैया ब्रांड और लोगो किस मंत्रालय ने लॉन्च किया है? तो ये भी हाल ही में आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया है। सेल्फ हेल्प ग्रुप, जिसे आप स्वयं सहायता समूह कह सकते हैं हिंदी में, जहां काफ़ी सारी महिलाएं आप लोगों को साथ साथ मिलकर के एक साथ काम करते दिखाई दे रही हैं। तो अधिकांश जो सेल्फ हेल्प ग्रुप होते हैं ये आजीविका से जुड़े गतिविधियों में लगे रहते हैं, जैसे कि वस्त्र बनाना हो गया, खिलौने, खाने की कोई वस्तु या कोई हस्तशिल्प प्रोडक्ट होता है, इसका उत्पादन इसमें किया जाता है। और मुख्य रूप से जो लोकल एरिया या आप कह सकते हैं कि कुछ मार्केट आसपास होते हैं, यहाँ इन प्रोडक्ट्स को बे-, बेचा जाता है। लेकिन देखिए, ये जो सामान है बनते तो हैं, सेल्फ हेल्प ग्रुप के द्वारा बनाया जाता है ताकि इनकी आजीविका ये सुनिश्चित हो सके, लेकिन इन्हें उतना प्रॉफिट नहीं मिल पाता। प्रॉफिट किस लिए नहीं मिल पाता? क्योंकि इन्हें एक आप कह सकते हैं कि स्पेसिफिक पहचान नहीं मिली है। ऐसे में सरकार ने एक ब्रांड या आप कह सकते हैं लोगो लॉन्च कर दिया है, जिसे सोन चिरैया नाम दिया गया है। इसके तहत होगा क्या कि शहरी स्वयं सहायता समूह की जो महिलाएं हैं, इनके द्वारा जो भी प्रोडक्ट्स बनाए जाएंगे इन्हें एक पहचान मिल सकेगी। अब पहचान मिलेगी, लोग इसे खरीदेंगे तो परचेज कहाँ से करेंगे? तो इसके लिए प्लेटफॉर्म भी अवेलेबल कराया जा रहा है। जो प्रसिद्ध ई कॉमर्स कंपनी है अमेज़ॉन और फ्लिपकार्ट, इसके साथ करार भी किया गया है ताकि सेल्फ हेल्प ग्रुप की ये जो महिलाएं हैं इनके द्वारा इस तरह के जो प्रोडक्ट्स बनाए जाते हैं इन्हें परचेस किया जा सके एक प्लेटफॉर्म के माध्यम से, जो कि मोस्टली लोग या लगभग लोग तो यूज़ करते ही हैं अमेज़ॉन और फ्लिपकार्ट। अगला क्वेश्चन है, किसने भारत की वाहन की आबादी के आधुनिकीकरण के उद्देश्य से वाहन स्क्रैपिंग पॉलिसी ये लॉन्च की है? तो ये भी हाल ही में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा लॉन्च की गई है। अब देखिए, ये क्वेश्चन इसलिए भी इंपॉर्टेंट बन जाता है क्योंकि इस साल का जो बजट रहा इसमें वाहन स्क्रैपिंग पॉलिसी की घोषणा भी की गई थी। अब ये स्क्रैपिंग पॉलिसी वो ये होती क्या है? तो कहने का मतलब है कि सड़कों में जो पुरानी वाहनें दौड़ रही हैं, कुछ वाहनें 20 साल पुरानी हैं, कुछ 30 साल पुरानी हैं, इतनी खटारा हो चुकी है, यानी कि मरने की हालत में है, लेकिन तब भी लोग उसका विसर्जन नहीं कर रहे हैं, तब भी उसे घिसा पिटा करके चला ही रहे हैं। तो ऐसे में क्या होता है कि वो काला धुआं छोड़ती है, तो ऐसे में जो कि स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता है और पर्यावरण इससे प्रदूषित होता है। तो ऐसे में सरकार के द्वारा फैसला किया गया था, यानी कि जो हमारे केंद्रीय सड़क परिवहन राजमार्ग मंत्री हैं नितिन जयराम गडकरी जी, इन्होंने वाहनों के लिए एक फिटनेस मापदंड कह सकते हैं इसकी घोषणा की थी। इसके तहत वाहनों का फिटनेस टेस्ट किया जाएगा। कैसे वाहन? देखिए, ऐसे वाहन कॉमर्शियल वाहन जो कि 15 साल चल चुके हैं और प्राइवेट व्हीकल जो कि आप इस्तेमाल करते होंगे जो कि 20 साल चल चुके हैं। तो इतने साल तक चलने के बाद इनका फिटनेस टेस्ट किया जाएगा कि क्या ये वाहन आगे चलने योग्य है या नहीं, या कि पूरी तरह से खटारा हो चुके हैं। यदि ऐसी स्थिति आती है तब इसे एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, मतलब कि इन वाहनों को रिप्लेस किया जाएगा, अब ये सड़कों पर नहीं दौड़ सकेंगी। और यदि इन वाहनों को यदि आप एक्सचेंज करते हैं, मतलब कि अपनी खटारा वाहनों को जमा कराते हैं और इसके बदले ये यदि कोई नई वाहन परचेस करना चाहते हैं तो इसके लिए सरकार के द्वारा, देखिए मुझे एग्जैक्ट याद नहीं आ रहा है, लेकिन सरकार के द्वारा इसमें भी सब्सिडी दी जानी है, साथ ही रोड टैक्स में भी कुछ प्रतिशत की छूट दी जाएगी। तो सरकार के द्वारा ऐसा ही फैसला किया गया है और इसके माध्यम से आप कह सकते हैं कि कुछ लोगों को तो रोजगार भी मिलेगा। कैसे रोजगार मिलेगा कि कहीं ना कहीं तो सरकार के द्वारा कुछ सेंटर विभिन्न शहरों में स्थापित किए जाएंगे जहां लोग अपनी पुरानी वाहनों को रजिस्टर करा सकें, यानी कि अब हमारी वाहन पुरानी हो चुकी है, हम इसे जमा करके नई वाहन खरीदना चाहते हैं। कुछ इस तरह से सरकार की ये पॉलिसी चल रही है। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश के पुलिस विभाग ने ई एफ आई आर पहल की शुरुआत की है? तो इसकी शुरुआत अभी हाल ही में मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा की गई है। अब इसमें आप कंफ्यूज नहीं होइएगा क्योंकि ये लास्ट ईयर लॉकडाउन की बात है, मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा ही एफ आई आर आपके द्वारा योजना की शुरुआत की गई थी। एफ आई आर की फुल फॉर्म होती है फर्स्ट इन्फॉर्मेशन रिपोर्ट, ये तो आप जानते ही हैं। तो एफ आई आर आपके द्वारा ये जो योजना थी इसके तहत लोगों को एफ आई आर लिखवाने के लिए पुलिस स्टेशन नहीं जाना पड़ता था, कॉल करना होता था और पुलिस खुद उनके द्वार पर यानी कि दरवाजे पर आती थी जहां ये अपनी रिपोर्ट लिखा सकते थे। अब कुछ इसी तरह से ई एफ आई आर पहल की शुरुआत भी मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा ही की गई है। तो इसके तहत अब जो पीड़ित होगा इसे अपनी एफ आई आर लिखवाने के लिए थाने के चक्कर लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। कहने का मतलब है कि अब ये जो पूरी फैसिलिटी है एफ आई आर करवाने की, ये पूरी तरह से डिजिटली कर दी गई है मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा। मध्य प्रदेश की यदि हम बात करें तो ये जो आप देख रहे हैं छतरपुर, छतरपुर में बक्सवाह के जंगल हाल ही के दिनों में काफ़ी ज़्यादा चर्चे में रहे थे। और क्यों चर्चे में रहे थे? क्योंकि यहाँ विशालतम हीरे के भंडार पाए जाने की संभावना ये बताई गई थी। आप ये जो देख रहे हैं होशंगाबाद, जिसका नाम बदल करके हाल ही में नर्मदापुरम किया गया है। देखिए मैं बहुत ज़्यादा बेसिक यानी कि मुख्यमंत्री, राज्यपाल ये और ज़्यादा नहीं बता रही हूँ क्योंकि मुझे ये अंदाज़ा है क्योंकि इतने समय से आप क्लास से जुड़े हुए हैं, इतने बेसिक तो आप लोगों को क्लियर हो ही गए होंगे। हालांकि मैं राज्यपाल का नाम बता देती हूँ क्योंकि हाल ही में बदले गए हैं, मंगू भाई छगन भाई पटेल ये बने हैं मध्य प्रदेश के नए राज्यपाल। इसके अलावा ये जो आप देख रहे हैं इंदौर, जो कि भारत का सबसे स्वच्छ शहर भी है, ये भारत का पहला वाटर प्लस शहर बन गया है, जिसके बारे में मैंने आप लोगों को बताया भी है। अगला क्वेश्चन है, भारत में नई कितनी वंदे भारत ट्रेन ये शुरू की जानी है? तो भारत में अब 75 नई वंदे भारत ट्रेनें ये शुरू की जाएंगी। इसकी घोषणा भी हाल ही में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा की गई है, क्योंकि भारत अपनी आज़ादी के 75 साल ये कंप्लीट कर रहा है। तो इस मौके पर आज़ादी का अमृत महोत्सव के तहत आने वाले जो 75 सप्ताह हैं जैसे कि एक साल में कितने सप्ताह होते हैं? बावन सप्ताह। तो एक साल से भी ज़्यादा का समय इसमें लगेगा। लगभग पचहत्तर सप्ताह में देश के प्रत्येक कोनों को जोड़ने के लिए पचहत्तर नई वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेनें ये शुरू करने की घोषणा की गई है। भारत में जो पहली वंदे भारत ट्रेन आई थी, इसकी शुरुआत फरवरी 2019 में की गई थी, जो कि नई दिल्ली से वाराणसी के लिए शुरू की गई थी। दूसरी कब शुरू की गई? 2019 में ही शुरू की गई थी दिल्ली से कटरा के लिए। ये जो वंदे भारत है, वंदे भारत ये एक सेमी हाई स्पीड ट्रेन है जो कि make in make in India अभियान के तहत तैयार की जा रही है। और यदि आपसे पूछा जाए कि वंदे भारत एक्सप्रेस की स्पीड कितनी है तो ये है 180 किलोमीटर पर आवर। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने हिसार हवाई अड्डे का नाम बदल करके महाराजा अग्रसेन के नाम पर रखने का फैसला किया है? तो इस पर काफ़ी समय से विचार किया जा रहा था, जुलाई में भी ये न्यूज़ निकल करके सामने आई थी, लेकिन अभी कंफर्म हो चुका है कि हरियाणा में स्थित जो हिसार है, हिसार एयरपोर्ट, इसका नाम महाराजा अग्रसेन के नाम पर रखा जाएगा। हालांकि और भी कुछ अन्य एयरपोर्टों के नाम बदले गए हैं। हाल ही के दिनों की यदि हम बात करें तो जो अयोध्या एयरपोर्ट है इसे भगवान श्री राम के नाम पर जाना जाएगा। महाराष्ट्र का जो एयरपोर्ट है इसका नाम बदल करके हाल ही में किया गया था महाराजा छत्रपति शिवाजी महाराज, महाराज वर्ड ऐड किया गया था इंटरनेशनल एयरपोर्ट। मैं आप लोगों को बता दूं कि इसका जो कार्यभार है ये अब अडानी ग्रुप को सौंप दिया गया है। ये भी करंट की ही न्यूज़ है। और आप क्या रिलेट कर सकते हैं तो देखिए दिल्ली का एयरपोर्ट यानी कि इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट हाल ही के दिनों में चर्चे में था, किस लिए? स्काई ट्रैक्स के द्वारा इसे भारत का सर्वश्रेष्ठ एयरपोर्ट चुना गया है। अगला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार के द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार 2020-21 में अरबपतियों की संख्या घटकर कितनी हो गई है? तो अब जो अरबपतियों की संख्या है ये भारत में घटकर हो गई है 136। जो रिपोर्ट जारी की गई है, देखिए अरबपति कहने का मतलब है कि जिसके पास 100 करोड़ की संपत्ति है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी के अनुसार आयकर रिटर्न घोषित आय के आधार पर भारत में जो अरबपतियों की संख्या 2019-20 में 141 थी, ये अब घट करके 5 अरबपति इसमें घट गए हैं और ये संख्या हो गई है 136। अच्छा, भारत के सबसे बड़े अरबपति कौन है? मुकेश अंबानी जी, ये आप जानते ही हैं। और दुनिया के यदि पूछा जाए तो ये हैं जेफ बेजोस। हालांकि बीच में एलन मस्क इसमें टॉप कर गए थे। अगला क्वेश्चन है, भारत वर्तमान में स्थापित अक्षय ऊर्जा क्षमता के मामले में विश्व भर में कौन से स्थान पर रहा है? तो ये रहा है इसमें चौथे स्थान पर। अक्षय ऊर्जा क्या होती है अभी मैंने बताया था, ऐसी ऊर्जा जिसका क्षय नहीं होता, यानी कि रिन्यूएबल एनर्जी होती है, जैसे कि विंड एनर्जी हो गई, सोलर एनर्जी हो गई, इसके अलावा बायोगैस हो गई, ये सभी एनर्जी जो होती हैं ये कहलाती है रिन्यूएबल एनर्जी, जिसका इस्तेमाल हम कर सकते हैं, बार बार कर सकते हैं। क्योंकि देखिए जो पृथ्वी पर रिसोर्सेस हैं ये लिमिटेड है और भावी पीढ़ियों के लिए भी इन्हें सुरक्षित किया जाना है, तो ये सुरक्षित रहें, कुछ हद तक तो इन्हें सुरक्षित किया जा सकता है रिन्यूएबल एनर्जी का इस्तेमाल करके। तो ऐसे में अक्षय ऊर्जा क्षमता के मामले में यदि देखा जाए तो भारत की अच्छी ही रैंकिंग है, भारत को इसमें चौथा स्थान दिया गया है। और यदि हम बात करें सौर ऊर्जा की यानी कि सोलर एनर्जी की, तो इसमें ये पाँचवें स्थान पर रहा है। और यदि हम विंड एनर्जी की बात करें तो भारत इसमें चौथे स्थान पर रहा है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कितने पुलिस अधिकारियों को जांच में उत्कृष्टता के लिए यानी कि उत्कृष्टता पुरस्कार के लिए केंद्रीय गृह मंत्री पदक से सम्मानित किया गया? तो टोटल एक सौ बावन पुलिस अधिकारियों को इसमें सम्मानित किया गया है, जिसमें कि 28 महिला पुलिस अधिकारी भी शामिल हैं। ऐसे पुलिस अधिकारी जिन्होंने इन्वेस्टिगेशन के मामले में अपना योगदान दिया, इनकी सूझबूझ और इनके एक्सीलेंस की वजह से इन्वेस्टिगेशन में आसानी हो सकी, जिसके कारण टोटल एक सौ बावन पुलिस अधिकारियों को इससे सम्मानित किया गया है। कल जो मैंने आप लोगों से सवाल पूछा था इसका राइट आंसर हर्षित राजा था। अब आप लोगों के लिए आज का सवाल है, भारत का पहला ड्रोन फॉरेंसिक अनुसंधान केंद्र, इसकी शुरुआत कहाँ से हुई है? तो इसका जो भी आंसर है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो यदि पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.